तो बहुत सारे लोगों ने बात करती है टूथपेस्ट के बारे में, लेकिन टूथ पाउडर के बारे में कोई भी बात नहीं करती है, क्योंकि ये ब्रश करने में थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो जाती है। टूथपेस्ट में बहुत ही ज़्यादा झाग होती है, यूज़ करने में बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाती है, हाथों में पैरों में सारी जगह पे नहीं लगाना पड़ती है हमें, बस ब्रश में लगाओ और सीधा सीधा मुँह ब्रश कर लो, धो लो, बस एकदम ख़त्म, बात ख़त्म। दांत भी चिकनी चमेली हो जाती है और हेल्थ का भी बराबर जाती है। सबको नहीं, किसी किसी को। बहुत सारे रिसर्च ने बता रही है ऐसा कि जो लोग टूथपेस्ट खा लेते हैं बहुत सारे लोगों का पेट का इश्यूज हो सकती है और कभी-कभार ये इशू इतना ज़्यादा सीरियस हो जाता है कि कैंसर तक हो सकती है। इतने सारे रिस्क को लेकर हम लोग जब टूथपेस्ट यूज़ करते हैं तो इससे ज़्यादा कई गुण अच्छा होगा कि बिना रिस्क वाले चीज़ हम लोग यूज़ करें जो सीधा-सीधा मदर नेचर से आती है, जो सीधा-सीधा प्राकृतिक उपाय से मिलती है। तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसा ही रेसिपी के बारे में, एक ऐसा ही अमेजिंग चीज़ों के बारे में जो हो सकती है कि हमारे लाइफ थोड़ा सा चेंज कर सकती है। है ये चीज़ जो मैं खुद भी यूज़ करती हूँ और आप लोगों को इसे यूज़ करने की सलाह भी देती हूँ, क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छा चीज़ है। मैं जब इसको बनाया था इसका क्वांटिटी ऐसा था, लेकिन अब इसका क्वांटिटी कुछ इतने में गिर गई है। तो सोचिए मैं कितने दिन से इसको यूज़ कर रही हूँ कि इसका क्वांटिटी यहाँ तक आ गई है। और ये ना बहुत ही अमेजिंग है, क्योंकि मैं इसको यूज़ करने के बाद ना बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। आशा है कि मुझे बताने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है कि ये सारे इंग्रेडिएंट्स से बनाने के बाद, यूज़ करने के बाद हमारा जो हेल्थ बेनिफिट है वो क्या होने वाली है। सो I hope आज की वीडियो आप सब लोगों को अच्छा लगने वाली है एंड I wish कि आप लोग ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। हे गाइस, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel Wonder Jyoti. And आप अगर मेरे चैनल में नया है तो मैं हूँ ज्योति। तो गाइस आज मैं करने वाली हूँ एक बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट का रिव्यू, और ये प्रोडक्ट कोई कंपनी वालों ने बिल्कुल भी नहीं बनाया। हमारा यूट्यूब में एक चैनल है, नाम है SATVIC MOVEMENT. तो SATVIC MOVEMENT का एक वीडियो लेकर पहले भी मैं एक रिव्यू वीडियो बना चुकी हूँ और आज वीडियो बनाने वाली हूँ सेकेंड वाला। तो पहले वाला जो वीडियो था ना, वो वीडियो था कि SATVIC MOVEMENT का जो एडिबल शैम्पू की रेसिपी है उसका रिव्यू, यानी कि वो बनाने में कैसा है, यूज़ करने के बाद उसका बेनिफिट क्या मिलने वाली है, सब कुछ के बारे में मैं डिटेल में बात किया है। और अगर आप लोगों ने अभी भी वो वीडियो नहीं देखा तो I card में क्लिक करके ये वीडियो ज़रूर देख लीजिए। तो बचपन से ही हमारे पेरेंट्स ने हमें बहुत ही अच्छे तरीके से हाइजीन मेंटेन करना सिखाती है, और हाइजीन मेंटेन करने के मतलब बहुत सारी चीज़ आती है, लेकिन उसके अंदर एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, जैसे कि हमारा मुंह ठीक से साफ करना पड़ती है। अगर दांत को ठीक से ब्रश नहीं करेंगे तो कैविटी हो सकती है, बैड ब्रेथ आ सकती है, और मुंह ठीक से साफ नहीं होने की वजह से पेट में भी कभी कभार बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए हाइजीन मेंटेन करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ों को लेकर अब मैं बहुत ही ज़्यादा सीरियस हो गई हूँ और मैं बहुत ही अच्छे से समझती हूँ, मैं बहुत ही ज़्यादा मानती हूँ, मैं तभी जाके इसको लेकर कोई वीडियो बना रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं किसी भी एक वीडियो देखा मुझे इंटरेस्टिंग लगा और मैं अगड़म बगड़म कुछ भी बना दिया, और तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। मुझे वीडियो बनाने में थोड़ा सा टाइम लगती है क्योंकि मैं पहले खुद के ऊपर इस्तेमाल करती हूँ, अगर वो मेरे लिए वर्क करे तो तभी जाके मैं वीडियो बनाती हूँ ये सारे चीज़ों को लेकर। देखिए, मैं पहले बता देना चाहती हूँ एक बात जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्क्लेमर है, वो है मैं SATVIC MOVEMENT चैनल का आ, क्या कहते हैं प्रमोशन बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। मुझे वो चैनल पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगती है क्योंकि वो नेचुरल जो चीज़ होती है वो सारी चीज़ों के बारे में बात करती है, मदर नेचर के बारे में बात करती है, हमारा प्रकृति कैसे सेव किया जाए, कैसे हम लोग हमारा जो संपत्ति है उसको कैसे बचा सकते हैं, कैसे हम लोग उसको सही तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सारी चीज़ों को लेकर बात करती है। तो इसलिए वो चैनल मुझे बहुत ही अच्छा लगती है और इसलिए मैं आप लोगों को वो चैनल की बात कर रही हूँ और इसीलिए ही मैं वो चैनल को लेकर इतना ज़्यादा सीरियस होकर मैं एक वीडियो टॉपिक आपके लिए और लाया हूँ। यानी कि ये मेरा सेकंड वीडियो टॉपिक है जो मैं SATVIC MOVEMENT चैनल से लाई हूँ बनाने के लिए, आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। तो इसके लिए आपको चाहिए लौंग यानी कि क्लव्स। यहाँ बहुत सारे कंपनी ऐसा है कि जो लोग हमें जेन्युइन प्रोडक्ट बेचती है लेकिन वो थोड़ा सा महंगा होती है और मेरे ख्याल से मार्केट से 100 ग्राम का लौंग के दाम ज़्यादा से ज़्यादा 120 से 25 रुपया होगी कलकत्ता में। इसको लाने के बाद घर में मिक्सर ग्राइंडर तो ऑब्वियसली होना ही चाहिए क्योंकि हम लोग इतना ज़्यादा मॉडर्न हो गए हैं कि ऐसे ऐसे बटना कभी पसंद नहीं आती है, तो ऑब्वियसली मिक्सर ग्राइंडर होना ही चाहिए। तो मिक्सी में इसको बहुत ही अच्छे से एक पाउडर फॉर्म में लाना ही है और इसको पाउडर बनाने के बाद आपको इसके अंदर ऐड करनी है हल्दी। ओके, तो मैंने यहाँ पे कितना क्वांटिटी में हल्दी लिया है तो आप देख ही सकते हैं। आप ऐसे नहीं करना चाहते तो आप ये कर सकते हैं कि 50 ग्राम हल्दी, 50 ग्राम लौंग, 50 ग्राम सॉल्ट, आप ये सारे चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिला सकते हैं। और मैंने यहाँ पे स्पून से मेजरमेंट किया है, तो अगर आप लोग चाहते हैं तो 100-100 ग्राम या 50-50 ग्राम या 25-25 ग्राम कुछ भी क्वांटिटी में यूज़ कर सकते हैं, नो इश्यूज। और लाइए ये सारी चीज़ मार्केट से और आप मिला के सारे चीज़ों को बना लीजिए। और ये देखने में ना इतना ज़्यादा प्यारा लगती है गाइस, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं कि ये देखने में कितना ज़्यादा कलरफुल है। मुझे तो लगती है कि मैं इसको ऐसे ही रहने दूँ, मैं इसको यूज़ ना करूँ, I mean use करूँ, लेकिन मैं दो चार दिन इसको ना ऐसे ही रहने दूँ। नहीं, दो चार दिन बिल्कुल भी नहीं, मैं इसको शो पीस बना के रखना चाहती हूँ क्योंकि ये है ही ऐसा क्यूट। और आप इसको क्या करना है, बहुत ही अच्छे से शेक करके मिला लेना है। और कभी आप टूथपेस्ट के बदले में इसे बनाकर एक बार के लिए तो सही यूज़ करके देखिए, और इसे यूज़ करने के बाद आपका एक्सपीरियंस अगर ख़राब हो तो मुझे आगे कॉमेंट में बताना, क्योंकि I am hundred and ten percent नहीं, hundred and hundred percent sure कि इसका जो एक्सपीरियंस है आपको बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाली है। क्यों, क्योंकि पहला वाला बात तो ये है कि ये एकदम hundred and hundred percent natural ingredient से बना है। अगर आप इसे दंत मंजन क्रिया करते करते अगर खा भी लेना तो भी कोई इश्यूज नहीं है, क्योंकि ये सारे चीज़ हम लोग खा सकते हैं। तो बना के कभी यूज़ करके देखिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपका एक्सपीरियंस कैसा है, क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस था ना फर्स्ट टाइम इसको यूज़ करने के बाद, ओ my God, मैं इसके बारे में क्या बताऊँ। हाँ, थोड़ा सा तीखापन आपको महसूस होगा क्योंकि ये जो लौंग का जो फ्लेवर है ना वो कुछ है ही ऐसा, और इसे ना हर कोई यूज़ कर सकता है। पहले बार जब मैं इसको यूज़ किया ना तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। हमेशा हम लोग ऐसे सोचते हैं कि ये सारे चीज़ों को हम लोग बचपन से देखते आ रहे हैं, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ ने इसको प्रमोट किया है, टीवी में इसका एडवर्टाइज चल रहा है, सारे लोगों ने इसको खरीद रहा है। तो ये सारे चीज़ों को देखकर हम लोग तो बहुत ही ज़्यादा शांत हो जाते हैं और हज़ार हज़ार रुपया क्यों ना हो फिर भी जाके हम लोग वही खरीदते हैं। लेकिन हम लोग वो चीज़ कभी यूज़ नहीं करते जो चीज़ जेन्युइन हो, जो चीज़ नेचुरल हो, जो चीज़ हमारे लिए सेफ हो। देखिए हर किसी को करेला पसंद नहीं, लेकिन वो लोगों को पिज़्ज़ा बहुत ही पसंद है। तो <laughs> वैसे ही होती है ये सारी चीज़ की हमें मार्केट में बिकने वाला टूथपेस्ट पसंद है, लेकिन घर में natural ingredients से बनाया हुआ पाउडर फॉर्म में टूथपेस्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो पहले पहले ये भी मेरे साथ भी हुआ था, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, एक हफ्ता लगातार मुझे थोड़ा सा अनकंफर्टेबल महसूस हो रही थी कि मतलब हो नहीं रहा है मुझसे, हो नहीं रहा है। देखिए मैं यहाँ पर कोई प्रोडक्ट का प्रमोशन बिल्कुल भी नहीं करने बैठी हूँ कि आप ये खरीद लीजिए, वो खरीद लीजिए तो अच्छा होगा, ये आपकी स्किन के लिए अच्छा है, ये आपके दांत के लिए अच्छा है, ये आपके मुँह के लिए अच्छा है, बिल्कुल भी ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं बस एक सिंपल तरीके से एक सिंपल चीज़ों को लेकर बात कर रही हूँ जो हम लोग मार्केट से खरीदते हैं। सो गाइस, आशा है कि आज की वीडियो आप सब लोगों को बहुत अच्छा लगी है, और अच्छा लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को एक फटक से लाइक कीजिए, मेरे वीडियो को हो सके तो अपने यार प्यार दिल दर्द सबके साथ शेयर कीजिए। मैं फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीक नेक्स्ट वीक के साथ। Till then keep on watching, bye bye.